हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों मैं विकास तिवारी आपका इस चैनल पर तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों पिछले कुछ वीडियोज़ में हमने उत्तर प्रदेश लेखपाल से जुड़े हुए ग्रामीण परिवेश की एक श्रृंखला को स्टार्ट किया था, जिसमें हम थियरी पढ़ रहे थे, जिसकी 11 वीडियोज़ हो गए हैं, प्लेलिस्ट में अरेंज कर दिया गया, उनको जाके आप देख लीजिएगा। आज दोस्तों ने सोचा कि जो पिछले 11 वीडियोज हो गए हैं उन्हीं पर आधारित हमने एक प्रश्न श्रृंखला तैयार कर की है, ठीक है। तो देखते हैं कि हम लोगों ने जितना पढ़ा क्या उतने में कुछ कर पा रहे हैं हम लोग कि नहीं। तो ये वाली वीडियो प्रश्नों की एक श्रृंखला है जिसमें दस वीडियो दस प्रश्न होंगे और आपको पहले तो खुद से अटेम्प्ट करना है, देखते हैं कि आप कितना अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, ठीक है। अगले वाले स्लाइड में हम आंसर बता दिया करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग अपने कंटेंट पे। दोस्तों पहला सवाल है, गांव कितने प्रकार के होते हैं? पहले अटेम्प्ट कर लीजिएगा दोस्तों अपने आप से, आप देखिएगा कि कितने सही हो रहे हैं। उसके बाद अगले बार हम अगले क्षण हम बता देते हैं कि कौन सा आंसर सही हुआ। तो गांव कितने प्रकार के होते हैं, ये ऑप्शन फोर सही होगा यहाँ पे, ठीक है। गांव चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं ये अगले वाले पेज पे हम एक्सप्लेनेशन लिखे हुए हैं। देखो गांव चार प्रकार के होते हैं। पहला कौन सा है, कृषि प्रधान गांव, जहाँ पे मैक्सिमम लोग कृषि में हो, जुटे होते थे। फिर दूसरा है गैर कृषि है, फिर तीसरा औद्योगिक ग्राम है, चौथा उपनगरीय गांव, ठीक है। और इसका फिर समझ में आ गया होगा आपको आंसर डी था, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन, किसी क्षेत्र का ग्रामीण क्षेत्र घोषित होना किस बात पर निर्भर करता है, ठीक है। जैसे ये कह रहा है क्वेश्चन कि अगर ये कोई क्षेत्र है तो इस क्षेत्र को कब कब हम ग्रामीण क्षेत्र बोलेंगे, ठीक है। तो ऑप्शन ए है जनसंख्या, ऑप्शन बी जनघनत्व, ऑप्शन सी व्यवसाय, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। माने कौन कौन सा क्षेत्र है जिसके आधार पर हम लोग बोलेंगे कि ये वाला क्षेत्र जो है ग्रामीण क्षेत्र है, ठीक है। तो ये आप बताइए, और हाँ आप लोग सही सोच रहे हैं, उपरोक्त सभी, ठीक है। अगले पेज पे हम लोग चलते हैं। इसका क्या एक्सप्लेनेशन क्या होगा कि किसी क्षेत्र के ग्रामीण होने की क्या शर्त है। पहला तो पाँच हज़ार से जनसंख्या कम होनी चाहिए, जनसंख्या पाँच हज़ार व्यक्तियों से कम होनी चाहिए। दूसरा क्या है, जनघनत्व जो है चार सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर इससे कम होना चाहिए, ठीक है। और चौथा क्या है, उस क्षेत्र में ज़्यादातर लोग कृषि कार्य में लगे होने चाहिए। देखिए हम लोग जो पिछले पेज पे हम लोग देखे हैं, देखो पहला जनघनत्व जनसंख्या है, जनघनत्व भी है और व्यवसाय भी है। माने यहाँ पे व्यवसाय मैक्सिमम लोग कृषि में लगे हों, जनघनत्व, जनघनत्व का मतलब 400 लोगों से कम होना चाहिए और जनसंख्या 5000 लोगों से कम होनी चाहिए, ठीक है। तो ये उपरोक्त सभी ठीक हो जाएगा। आगे देखते हैं हाँ लेखपाल के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? सत्य ढूंढना हम लोगों को। देखिए, प्रशासन का राजस्व उपनिरीक्षक होता है, ठीक है। अगला देखते हैं, ग्रामीण क्षेत्र का जमीनी कर्ता धर्ता होता है, जमीनी स्तर पर काम करने वाला व्यक्ति होता है, पहले पटवारी के नाम से कार्य करता था, ठीक है। उपरोक्त सभी, हाँ तो उपरोक्त सभी इसका सही होगा, ठीक है ना। आशा करते हैं आपने भी सही लगाया होगा। उसका एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन की कोई ज़रूरत ही नहीं है इसमें, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें क्या कह रहा है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में कुल कितने जिले हैं, ठीक है। अभी भी हम लोगों की 2021 वाली जनगणना तो अभी अपडेट हुई नहीं है, आई नहीं है, ठीक है। तो अभी हम लोग 11 की जनगणना को फॉलो कर रहे हैं। तो ये कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार जो है भारत में कुल कितने जिले हैं। ऑप्शन ए है 712, बी 707, सी 703 और डी है 720। तो बताइए ये वाला सही होगा या ये वाला? हाँ ये वाला सही होगा, ठीक है। ये वाला आंध्र प्रदेश ने अभी तेरह जिलों को अभी आ, मतलब अपने विधानसभा में भेजा है कि हमको भी ये तेरह जिले नए बनाने हैं, तब ये हो जाएगा, लेकिन ये अभी नहीं हुआ, अभी सात सौ सात ही हैं। आगे देखते हैं इसका ऑप्शन बी इसका सही है। ऑप्शन ये 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में कुल 707 जिले थे, ठीक है। हाल ही में आंध्र प्रदेश में तेरह नए जिलों को बनाने का प्रस्ताव विधानसभा में, वहाँ वाली विधानसभा में पेश किया गया, ठीक है। उत्तर प्रदेश में भी एक नया जिला आंवला, जिले का नाम आंवला बनाने की सिफारिश की गई। यहाँ भी सिफारिश हो गई, माने उत्तर प्रदेश में वर्तमान में पचहत्तर जिले हैं, लेकिन इसके आ जाने से छिहत्तर जिले हो जाएंगे, ठीक है। अभी आया नहीं है, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रामीण क्षेत्र की विशेषता नहीं है? विशेषता नहीं है, नहीं वाला ध्यान देना है दोस्तों। पहला है संयुक्त परिवार, दूसरा है जीविका हेतु कृषि मुख्य साधन, तीसरा है आकार का छोटा होना, और चौथा है पक्की सड़कें एवं ढकी हुई नालियाँ। तो ये वाला तो आप लोग ऑब्वियस सी बात, मतलब इन चारों में अगर ऑड वन आउट फाइंड करना हो, फाइंड ऑड वन आउट होता नहीं है रीजनिंग में, वैसे ही फाइंड कर सकते हैं, तो ये वाला तो ऐसे ही हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। हाँ, ग्रामीण समाज की क्या विशेषताएं हैं, नीचे सारी की सारी लिखी हैं। पहला है कि संयुक्त परिवार होता है ग्रामीण क्षेत्र में, ठीक है। दूसरा है परिवारों की एकरूपता होती है। परिवारों की एकरूपता मतलब मैक्सिमम परिवार में, गांव के मैक्सिमम परिवारों में एक ही तरीके का स्ट्रक्चर होगा, माने दादाजी होंगे, दादाजी के पुत्र होंगे, फिर उनके पुत्र होंगे, माने ये तीन पीढ़ियां मैक्सिमम परिवार में आपको मिल जाएंगी। बिरले ही होंगे, गांव के बिरले ही घर ऐसे होंगे जहाँ पे कोई चार पीढ़ी निवास कर रहा होगा अथवा कोई दो पीढ़ी निवास कर रहा होगा, ठीक है। मैक्सिमम परिवार में ये एक रूपता देखने को मिलती है। अगला है सामूहिकता। सामूहिकता का मतलब लोग समूह बनाकर रहने का वो एक प्रवृत्ति होती है, ठीक है। ये हो गया।
फिर अगला निस्वार्थता है, निस्वार्थ लोग होते हैं गाँव में, मतलब बिना कोई स्वार्थ की सेवा देते लेते हैं, ठीक है। जीविका हेतु कृषि मुख्य साधन है, ठीक है, ये ऑप्शन में भी था। फिर सुदृढ़ सामाजिक ताना, मतलब अभी भी गाँव में स्टेटस का भी बड़ा ध्यान रखा जाता है, ठीक है। जो अगला है ग्राम समाज भावनाओं का आदर, जैसे जन्म, मृत्यु, उत्सव, धार्मिक एवं सामाजिक आयोजनों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने का भी काम करता है। मतलब अगर किसी के यहाँ जन्म हुआ है, कोई व्यक्ति का, बच्चे का, किसी के यहाँ मृत्यु हुई है, उत्सव है, धार्मिक कोई त्यौहार है, तो इस समय एक दूसरे के यहाँ बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं, ठीक है। वो सोचते ही नहीं है कि हमारे यहाँ नहीं है, दूसरे के यहाँ, ठीक है। अगला है आकार का छोटा होना, समझ रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है जजमानी प्रथा के बारे में बताइए, कौन सा कथन असत्य है? असत्य बोल रहा है, ठीक है, असत्य देखना। आगे देखते हैं हम लोग, पढ़ते हैं ऑप्शंस को। यह प्रथा गांव में पाई जाती है, बताइएगा, आगे सोचिएगा। अगला क्वेश्चन है इसमें मुद्रा का लेन देन होता है, मतलब जजमानी प्रथा मुद्रा का लेन देन होता है। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला ऑप्शन क्या है, इसमें वस्तुओं का लेन देन होता है। फिर अगला क्या है, संरक्षक को जजमान कहा जाता है। तो आप बताइए इसमें कौन सा सही है? हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, सो, सही सोचा, ठीक है, ये वाला बी, बी ऑप्शन, ठीक है, बी ऑप्शन, इसमें मुद्रा का लेन देन होता है, यही वाला असत्य है, ठीक है, बाकी के तीनों सत्य हैं। आगे देख लेते हैं जजमानी प्रथा क्या होती है। जजमानी प्रथा ग्रामीण समाज में विभिन्न जातियों जैसे लोहार, पंडित, नाई, कुम्हार आदि के मध्य मुद्रा रहित सेवा का आदान प्रदान जो किया जाता है, इसी प्रथा को जजमानी प्रथा बोलते हैं। ये सबको वीडियो में पढ़ाए हैं अच्छे से, जिन साथियों ने नहीं वीडियो देखा उसको देख लीजिए, तभी ये देखिएगा, आपको एकदम चुटकियों में हल होते दिखेंगे प्रश्न, ठीक है। आगे देखते हैं। अगला सवाल है जिले के प्रशासन का शीर्षस्थ अधिकारी कौन सा है? मतलब जिला में, एक जिले में अगर प्रशासन होता है तो प्रशासन का जो मैक्सिमम टॉप लेवल पर बैठा हुआ अधिकारी कौन सा होता है? ऑप्शन से ही देख के यहाँ पे लगा सकते हैं। लेखपाल होगा, लेखपाल तो गांव में काम करता है। बीडीओ जो है, बीडीओ विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर होता है, तो विलेज, इसके नाम में विलेज आ रहा है, तो ये कहाँ से जिले स्तर पे काम कर पाएगा, ठीक है। अगला कौन सा, कलेक्टर है, जिला पंचायत अध्यक्ष। हाँ देखो कंफ्यूज आप इन दोनों में होंगे, ये कलेक्टर में और जिला पंचायत अध्यक्ष में। तो जिले में प्रशासन का, प्रशासन का अगर बात कर रहे हैं तो ये कलेक्टर होगा, ठीक है, ये नहीं होगा। जिला पंचायत अध्यक्ष जो होता है, जो चुनाव जिनका किया जाता है वो नहीं होते। अगर कहा जाएगा प्रशासन का अध्यक्ष कलेक्टर होता है, ठीक है। आगे देखते हैं।
इसमें कोई एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है। अगला सवाल है आठवां हम लोगों का, ग्रामीण समाज की अधिकांश आवश्यकताएँ किस पर निर्भर करती हैं? ये भी ऑप्शन से हो जाने वाला आसान, इसमें कोई एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। ऑप्शन ए है कृषि एवं पशुपालन, ऑप्शन बी है रोजगार, ऑप्शन सी है अंधविश्वास, ऑप्शन डी जजमानी पे। तो यहाँ पे देखिए, ग्रामीण समाज की अधिकांश आवश्यकताएँ कहाँ से पूरी होती हैं? ठीक है ना, ये कृषि एवं पशुपालन से। अब रोजगार से मैक्सिमम लोग रोजगार नहीं होते, गाँवों में ही अधिकतर बेरोजगारी देखी जाती है। और ये अंधविश्वास, अंधविश्वास से भाई किसकी आवश्यकताएँ पूरी हो रही हैं? और जजमानी प्रथा से कोई आवश्यकता नहीं पूरी हो रही, ये एक प्रथा है, ठीक है, बिना मुद्रा के जो है सेवाओं के आदान प्रदान करने की प्रथा है ये, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप निसंकोच रूप से ये वाला ऑप्शन लगा सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही सवाल मिलेंगे आपको एग्जाम में आपके, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये सवाल देखिए, उत्तर प्रदेश के किस मुख्यमंत्री ने पटवारी से नाम परिवर्तित करके लेखपाल कर दिया गया था? ये हमने जोर देके बताया था पढ़ाते समय, तो इसका ऑप्शन सुनिएगा। सुचेता कृपलानी, गोविंद बल्लभ पंत, चौधरी चरण सिंह, अजय सिंह बिष्ट। बताइए कौन सा है? बताइए, सुचेता कृपलानी होंगी कि गोविंद बल्लभ पंत, चौधरी चरण सिंह कि अजय सिंह बिष्ट? हाँ दोस्तों, आपने सही सोच रखा है, ये चौधरी चरण सिंह जी हैं, ठीक है, इन्होंने ही नाम चेंज किया था। अब दोस्तों आप लोग का एक हम मैं सवाल पूछ रहा हूँ कि आप इनके बारे में और इनके बारे में कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए छोड़िए, इनको भी तीनों लोगों के बारे में मतलब बताइएगा, ठीक है। ये कौन से मुख्यमंत्री हैं, मतलब इनका क्या खासियत है मुख्यमंत्री के रूप में, इनकी क्या खासियत है और इनकी क्या खासियत है, ठीक है, बताइएगा ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में। देखते हैं कितना लोग देते हैं, सीरियस रूप से देखते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं। हाँ, तो ऑप्शन सी था इसका, चौधरी चरण सिंह जी। ये 1974 में पटवारी से नाम लेखपाल चेंज कर दिए थे, ठीक है। पहले भी पटवारी हुआ करता था, नाम चेंज कर दिए थे। और उत्तराखंड में पटवारी को लेखपाल किया गया, फिर जब उत्तराखंड नया राज्य बन गया तो वहाँ पे राजस्व अधिकारी कहा जाता है, ठीक है ना, याद होगा आपको। आगे देखते हैं। हाँ, तो हमारा आज का अंतिम सवाल है, उत्तर प्रदेश में कितने मंडल हैं? ठीक है, ये एक्चुअली उत्तर प्रदेश स्पेशल से है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में कितने मंडल हैं? ग्यारह हैं, चौदह हैं, सोलह हैं या अट्ठारह हैं, बताइए। हाँ दोस्तों, आपको पता होगा उत्तर प्रदेश में अट्ठारह मंडल हैं। देखिए 2008 के पहले उत्तर प्रदेश में सत्रह मंडल थे, आठ में नया मंडल अलीगढ़ मंडल बना है, उसी के चलते अब अट्ठारह मंडल हो गए, ठीक है। आगे देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन में क्या है। ऑप्शन डी था इसका सही। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कुल 18 मंडल में 75 जिलों को विभाजित किया, ठीक है। 75 जिले हैं जिनको विभाजित करने के लिए कितने मंडलों की जरूरत पड़ी है? 18, ठीक है। नवीनतम मंडल कौन सा है? अट्ठारहवां जिसे बोल रहे हैं अलीगढ़, ठीक है।
अगला कौन कौन सा सबसे बड़े मंडल, मतलब जिसमें मैक्सिमम जिले आते हैं, मैक्सिमम कितने जिले? छः जिले, कानपुर, लखनऊ एंड मेरठ, ठीक है। इसको शॉर्ट में यहाँ पे देखिए हमने लिखा है कालमे, कालमे जो है इन तीनों का एक शॉर्ट में है, छः छः जिले वाले मंडल हैं ये, ठीक है ना। का ल में, का से कानपुर हो गया, ल से लखनऊ हो गया, मे से मेरठ हो गया, काल में, ये सबसे बड़े मंडल हैं, ठीक है ना। तो बस दोस्तों जो सवाल हमने पूछा है उसका कमेंट बॉक्स में आंसर ज़रूर दीजिएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।